गुड मॉनिंग बच्चों, काफी टाइम, आपका स्वागत है नवींड आजसान अपसे बोले गुड मॉनिंग बच्चों, आपका स्वागत है एन आर पी एस स्कूल में हम काफी दिनों से कोरोना वाइरस के चक्कर में पढ़ नहीं पा रहे थे इस वज़े से अब हम ओनलाइन क्लासेज स्टार्ट करने जा रहे हैं जो आपकी पढ़ाई का नुकसान हुआ, वो आपको आप डेली पढ़ना है और ध्यान से पढ़ना है आपकी अध्याए एक यानि संख्या है, यानि मुझे पांचु क्लास में जो गणित है, उसका अध्याए एक है उसके अंदर जो संख्या है, उसका ग्यान आपको कराना है पहला दे रखा है आपके अंदर कि इकाई का अंक क्या है यानि हमें पहले इकाई का अंक उसका ज्यान होना चाहिए यानि कि हमें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट और नो ये हमारे क्या होते हैं? इकाई के अंक जैसे कि दो दे रखा है हमें तो ये हमारा क्या हुआ इका इका अंक, उसके बाद हमारे पास है पाँच, उसी तरीके से पाँच क्या हुआ हमारा इका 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 इसी प्रकार हमारे पास क्या दे रखा है साथ, तो साथ क्या हुआ हमारा इका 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 रखा burial again नो यानि हां किया लिखना हे नो तो पहले आपके पास क्या नो उसके बाद क्या है अगला साथ तो हमें शबदों demos फिर आएगा हमारे पास एकषी अंग और एक से नो तक ऑमयरे क्या होते हैं एक और की और जब हमारे उसी प्रकार देखेंगे कि हम दो के आगे अगर एक संख्या बढ़ती है यानि कि इकाई से अगर इधर संख्या बढ़ती है तो वो हमारी क्या होती है दाहई यानि कि दो अंख है ना दो अंख यानि क्या हो ना जैसे कि हम इसे पहले क्या पढ़ रहे थे सिर्फ जीरो उसके अगला क्या है दो यानि कि उसको मिला है हम तो 24 फिर इकायक अंक्या है हमारे पास नो फिर दूसरा अंक्या है पाच यानि कि 69 अब इन्हें हम क्या करेंगे चार और दो 24 यानि कि 24 लिखना है हमे चोबीस कि इस प्रकार लिखेंगे इस प्रकार लिखेंगे उसके बाद अगला अंक्या हमारे क्या है 9 और 5 नूमर पांच को हम क्या भोलते हैं? 69 यानि कि 69 इसी प्रकार अगला हमारा है सेकड़ा अब सेकड़े के एक अंदर एक अंख धाई के अंदर दो अंख और सेकड़े के अंदर तीन अंख यानि कि जैसे हमने लिखा 100 तो 100 क्या हुआ हमारा? सेकड़ा यानि कि इकाई, धाई और सेकड़ा तो यह हमारा क्या अंख हो गया? सेकड़ा और सेकड़े के अंदर कितने अंख आते हैं? हमारे पास 3 कितने अंख आते? 3 यानि कि इकाई, धाई, सेकड़ा और सेकड़े में पेर जो अंख है 1 वो क्या हुआए इसको देखने पर सो इसी प्रकार हम आगे बढ़ते हैं 500-6 इकाय का अंक चार सेकड़ का अंक जीरो दाइका अंक जीरो सेकड़ का अंक पाच यानि कि 504 क्या लिखना है हमें? 504 उसी प्रकार हमें लिखना है 625 यानि कि हमारे पास यहाँ पर भी कितने आंख है तिन इनको अब हम शब्दों में लिखेंगे पहला आंख हमारा क्या है सो तो पहले क्या लिखेंगे हम सो उसके बाद क्या है पांसो चार यानि कि पहले हमारे पास पांच फिर चार यानि कि पांसो चार आप ही नहीं शब्दों में लिखेंगे 504 इसी प्रकार हमारे पास अगलांग क्या है 625 तो हमें शब्दों में लिखना है 625 इसी प्रकार हम और आगे बढ़ते हैं तो हमेरे पास आता है 1000 1000 जैसे इकाई के अंदर 1 धाई के अंदर 2 और सेकड़े के अंदर 3 उसी प्रकार हजार के अंदर कितने अंख होंगे हैं मेरे पास 4 जैसे की 4 अंख हमारे पास है इकाई का अंख क्या है? 0 धाई का अंख क्या है? पांच सेकड़े का अंग क्या है दो और हजार का अंग क्या है एक इसी परकार हम इसको पूरा क्या पढ़ेंगे 1250 और इसको शब्दों में कैसे लिखेंगे 1250 फिर हम आगे और बढ़ते हैं तो उसमें क्या लिखा हो हमारे पास पांच अंक यानि कि हमारे पास अब आएगी पांच अंकों की संख्या है यानि कि हमें अब क्या करना है पांच अंक लिखने हैं इसमें कितने अंक लिखने हैं हमें 10,000 यानि कि पहला अंक जो हमारे पास इसमें दे रखा है वो क्या है 10,000 यानि कि ये कितना दे रखा है याँ पर 15 यानि कि 15 फिर उसके आगे क्या है 5 फिर उसके आगे क्या दे रखा है 25 15,525 ये हमारे पास 5 अंकों की संख्याएं है इन्हें हम अब शब्दों में लिखेंगे यानि कि 15 हजार पांसो पच्चीस फिर उसके बाद हमारे पास है छे अंकों की संख्याएं कितने संख्याई दे रखा हैं? छे अंकों की संख्याएं इसी प्रकार हम यहाँ पर अंक कितने लिखेंगे? छे अंक लिखे जाएंगे यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे यानि कितने अंक हो गया हमारे पास? छे तो एकाई, धाई, सेकडा जब भी हमारे पास सेकडा आता है उसके बाद हमारे पास क्या लगता है कोमा लगता है क्या लगता है कोमा फिर उसके आगे आगे बढ़ते हम यानि कि यह हुआ हजार और फिर उसके बाद हो गया दस हजार तो दस हजार के बाद क्या होता है हमारे पास फिर कोमा लग जाता है यानि कि हम इस प्रकार से तो कोमे लगाएंगे और उसके बाद फिर इनको हम गिनेंगे यानि कि हमारे पास पहले क्या है इकाई, धाई, सेकडा, हजार, दस, हजार, लाक यानि कि कितने लाक हुआ हमारे पास छे लाक, कितने लाक हुआ छे लाग फिर उसके बाद कितना दे रखा है? एक और पाउच यानि कि पंदरा 6 लाख, पंदरा फिर उसके बाद क्या दे रखा है? दो तो क्या हूआ? 100 में फिर 200 यानि कि यहां कितना दिया है? 30 यानि कि 230 6,5,23 इनने क्या करेंगे हम? शब्दों में लिखेंगे यानि कि 6 लाख 15 हजार दो सो तीस ये हमारे किते अंक है? 6 अंक उसके बाद हमारे पास है कितने 7 अंक यानि कि हमें क्या करना है? अब 7 अंकों का ग्यान होना चाहिए यानि कि यहाँ पर अंक कितने लिखने हैं? 7 अंक लिखने हैं देख़िए जैसे यहाँ पर मैंने कितने अंक लिखें? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 अंक लिखें मैंने जैसे कि मैंने इस सवाल में आपको बताया था पहले वाले अंकों में कि हम कभी भी जब कॉमा लगाते हैं वो किसके पहले लगाते हैं? सेकड़े के बाद यानि कि काई, धाई, सेकड़ा सेकड़े के बाद हमें क्या लगाना है? कॉमा लगाना है उसके बाद क्या करना है? 10 हजार पर लगता है यानि कि फिर दो अंक यानि कि हजार में दो अंक यानि कहां को मा लगेगा दस के आगे अब देखो इकाई पहला हम क्या है फिर दूसरा क्या है दाई फिर तीसरा क्या है सेकडा फिर हजार फिर दस हजार फिर लाग फिर दस लाग फिर पहला क्या दे रखा है में एक और पांच क्या होता है पंद्रा तो पंद्रा क्या हुआ पंद्रा लाग फिर एक और जीरो उसे क्या बोलते हम दस यानि कि दस हजार फिर उसके बाद दो है और फिर उसके बाद सत्तर यानि कि दो सो सत्तर पंद्रा लाग दस हजार दो सो सत्तर अब इन्हें हम क्या करेंगे? शब्दों में लिखेंगे पहला क्या है? पंद्र है लाग दस हजार दो सो सत्तर अब हमें क्या हुआ? इकाई अंकों का क्या हो गया? हमें ग्यान कि हमें अंकों और शब्दों में से किस प्रकार लिखना है? जैसे कि हमने पहले क्या पढ़ा? इकाई का अंक यानि हमारे पास क्या होता? एक अंक यानि इकाई में हमारे पास कितने अंक होते हैं एक वो हमारे पास होते हैं क्रम से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो यह हमारे पास क्या होते हैं इकाई के अंक यानि एक अंक होना हमारे पास यानि कि हमारे पास एक से नो जो क्रम दे रखा है वो क्या है इकाई का अंक फिर उसके बाद आता है दूसरा दाई यानि कि हमारे पास होना दो अंक यानि की इकाई के अंदर एक और जुणना उसको बोलते हम धाई यानि की दो अंग जब भी हमें प्राप्त होते हैं तो हमारे पास क्या हो जाता है वो धाई अंक यानि इकाई और धाई मिलाकर हमें एक से लेकर जो सो तक यानि की नण्याण में अंक दिये जाते हैं वो होते ह हमारे पास धाई अंक यानि कि जैसे 2, 5, 25 उसी प्रकार हमारे पास 2, 4, 24 उसी प्रकार है 5, 9, 69 उन्हें अंकों में लिखना और शब्दों में लिखना हमने सीखा है फिर हम आगे बढ़ते हैं इकाई अंक है अपने पास इकाई धाई सेकड़ा यानि कि तीन अंक दिया यानि कि सेकड़ा हमें क्या दिया है उसने तीन अंक यानि कि हमारे पास अब इकाई धाई और सेकड़ा यानि कि तीन अंक हो गए हैं यानि कि सो बोलने पर हमारे पास क्या आजाता है सेकडा है ना जैसे इस एकडा बोलेंगे उसी प्रकार आप पास कितने पृप्त होते हैं वह हमारे åh से लेकर 900 में पूल आ własिमारे nuts नंचन दो में फेसे अको होते हैं जैसा कि सामने लिखा है 100 यानि कि ये कितना हो गया उसी प्रकार हम आगे बढ़ते हैं 1000 1000 के अंदर हमारे पास अंख होते हैं 4 यानि कि अगर हम 1000 इसको लिखते हैं तो उसे क्या पढ़ते हैं हम 1000 उसी प्रकार उसका करौम आगया हमारे बढ़ता जाता है दीरे दीरे तो पहला अंख क्या लिखा हुआ है 1250 पहला अंख क्या है चीरो दूसरा अंख हम आगे बढ़ते हैं उसमें हमारे पास है 1000 यानि कि जब भी हमारे पास 4 अंख प्राप्त होते हैं उसके आगे हमारे पास एक भी अंख बढ़ता है तो हमारे पास हो जाता है 1000 और जैसे हमारे पास 5 अंख आते हैं तो हो जाते हैं 10,000 यानि कि जब भी हम 4 अंख पड़ेंगे तो हमारे पास क्या होगा वो गिंती 1000 में जैसे कि हमने पहले एकाई पे क्या है? हमेरे पास जीरू, फिदाई पे क्या है? पांच सेगडे पे क्या है? दो और हजार में क्या है? एक, यानि कि एक हजार दो सो पच्छास. हमने शब्दों में क्या लिखा? एक हजार दो सो पच्छास. हमारे पास चार उंकों की संख्या ह यानि कि एकाई पे पांच, धाई पे आपके दो सेकड़े पे पांच, हजार पे पांच और दस हजार पे एक यानि कि 15,525 यह हमारे क्या हुए? पांच अंकों की संख्या है उसी प्रकार हम आगे बढ़ते हैं 6 अंकों की संख्या है तो कितने संख्या है? एक, दो, तीन, चार, पांट, छे यानि कि कितने अंक हो गए हमाँ पास? छे उसी प्रकार एकाई, धाइस, एकड़ा, हजार, दस अजार, लाक यानि कि छे लाक, पंदरा, हजार, दोसो, पचीस यह हमारे पास अंको, शब्दों में दोनो लिख्य हुई है, उसी प्रकार हमारे पास है साथ अंक, यानि कि क्रंग वाइस हम आगे बढ़ते जा रहे हैं धीरे-धीरे, यानि कि जीरो, क्या है हमरे पास, इकाई, फिर साथ क्या है, दाई, फिसके बाद दो क्या है, सेकड़ा, उसके बाद जीरो क्या है, हजार, फिसके बाद कितना है, एक, वो कितना हो गया, दस हजार, उसके बाद क्या है, लाक, उसके बाद क्या है, दस लाक यानि की एक और पाच हमारे पास क्या हुआ पंदरा यानि की पंदरा लाख फिर उसके बाद एक और जिरो किता हुआ हजार यानि की दस हजार लाख के बाद दस हजार फिर दो सो सत्तर यानि की पंदरा हजार पंदरा लाख दस हजार दो सो सत्तर ये हमारे क्या है? साथ अंक तक की संख्याएं हैं अब हम आगे देखते हैं और संख्याओं का अध्यन करते हैं एक आए के अंक पर हमने क्या लिखाया हम पर पांच क्या लिखाया हमने पांच अगला क्या लिखा हमने? चार अगला क्या लिखाया उसके? दो उसके बाद क्या लिखाया? साथ यानि कि हमें एक से लेकर नो तक अंकों के पेचाल होनी चाहिए पहला हमने क्या लिखाया? पांच यानि कि शब्दों में क्या लिखेंगे? पांच फिर दूसरा क्या लिखा हुआ है शार फिर क्या लिखा हुआ है दो फिर अगला क्या लिखा है साथ उसी फरकार आगे देखते हैं दो अंख यानि कि फिर से आगे बढ़ रहे हम उसी करम को वापस बढ़ा रहे जैसे कि दो और पांच इकाएकाग पांच अगला धाई यानि कि दो और पांच कितना हुआ हमारे पास पच्चीस कितना हुआ पच्चीस फिर आगे लिखते हैं हम पांच और दो यानि कि पांच और दो कितने हुए हमारे पास बावन कितने हुए बावन उसके आगे हम बढ़ कितना हुआ 9 और 2 कितना हुआ 12 कितना अब इनने हम क्या करेंगे शब्दों में लिखेंगे पहला अंक क्या है 2 और 5 यानि कि 25 क्या हुआ 25 फिर इसके बाद अगला अंक क्या है पांच और 2 यानि कि 5 और 2 को हम क्या बोलेंगे? 52 यानि कि हमें इकाई अंकों का ग्ञान हुआ उसके बाद हमें क्या हुआ? धाई अंकों का ग्ञान हुआ इसी प्रकार फिर हम 3 अंकों पे चलते यानि कि जहां भी हमें तीन अंक मिलेंगे हम उसे क्या बोलेंगे सो से बोलेंगे यानि कि हमने लिखा यहां पर साथ, जीरो, साथ तो हम इसे क्या पढ़ेंगे इकाई पे साथ, फिदाई पे जीरो फिशेकडे पे साथ यानि कि साथ सो, साथ क्या पढ़ेंगे हम 707 मैंने क्या बोला था आपको कि 100 पढ़ेंगे इसके अंदर यानि जो हमारा अंक पेला क्या है 7 और फिर बाद में क्या है 7 यानि कि 707 फिर उसके बाद हम पढ़ते हैं अगला 925 यानि कि कई अंक 5 दाई अंक 2 और सेकडा 9 यानि कि 900 और उसके बाद क्या है 25 यानि कि 925 इन्हें हम क्या करेंगे हम शब्दों में लिखेंगे पहला हम क्या है हमारे पास यानि कि 707 पहला हम क्या लिखेंगे हम 707 पहले 7 फिर क्या बोला था हमने 100 तो 100 लिखेंगे और फिर बाद में क्या है 7 तो हमने क्या लिखा 707 फिर अगला क्या है मैंने पास 925 पहला अंग क्या है 9 तो हमने क्या लिखा 9 फिर इसके बाद क्या लिखना है 100 फिर अगला क्या है 2 और 5 25 यानि कि 925 कितना लिखना है हमें 925 यानि कि हमारे कितने अंख है तीन अब तीन अंख हम तीन अंखों में क्या ब सो फिर अगला आता है हमारे पास चार अंक और चार अंकों को हम क्या बोलते हैं? हजार क्या बोलते हैं? हजार जैसे कि मैंने लिखा यहां पर एकाई अंक पे क्या है हमारे पास? जीरो दाई अंक पे क्या है? छे फिस एकड़े पे क्या है? पांच और हजार पर क्या है एक यानि कि कितने अंक हो गए हमेरे पास चार तो हजार के अंदर हमेरे पास कितने अंक आते हैं चार पहला अंक क्या है हमेरे पास एक यहाँ पर क्या लिखेंगे हम अंक शब्दों के अंदर एक फिसके बाद दूसरा अंक क्या है पांच यानि कि जब हम चार अंक लिखेंगे तो एक के बाद क्या आएगा हमारे पास हजार क्या आएगा हजार उसके बाद पांच लिखेंगे और पांच क्या है हमारा सेकडा तो सेकड़े में क्या लिखना है हमें सो क्या लिखना है सो उसके बाद छे और जीरो छेव जीरो को हम क्या बोलते हैं? साथ तो हम क्या रिखेंगे आपर? साथ कितने अंक हुए? 21, 2, 1, 1000 यानि हमने शब्दों में क्या लिखा? 1560 ये कितने अंक हुए हमारे पास? 4 अंक हो गए इसके बाद हम लेते हैं वापसे 5 अंक यानि कि इससे एक अंक ज़्यादा पहले हमने लिखा दो कितने अंक हुए हमेरे पास? किंते 1, 2, 3, 4, 5 यानि कितने अंक? 5 अंक अब 5 में हमने देखो इकाई पे 0, फिर धाई, फिर सेकडा, फिर 1000, फिर 10,000 जब भी मैंने आपको बताया है सेकडा सेकडा जब भी आए, उसके बाद आपको उसके आगे क्या करना है? कुमा लगाना है ताकि हम आसाली से किन सके अब हमने याँ पर क्या करा? सेकड़े के पहले कुमा लगा दिया यानि कि काई, धाई, सेकडा, 1000 यानि कि हमारे पास पहले क्या है? दो, और याँ पर क्या है? पाँच, यानि इन दोनों को हमने मिलाया तो क्या हुआ? पच्चीस, और पच्चीस क्या है हमारा? 1000, क्या है? पच्चीस, 1000 यानि पहले हम क्या लिखेंगे याँपर? 25 फिर कितने अंग पर आया है हमारे पास? पांच हमकों पर न, तो क्या हुआ, हजार, क्या लिखेंगे, हजार उसके बाद हमारे पास क्या है या आपर, छे, तो छे क्या है, सो, क्या है छे, सो, क्या होता है, सो तो 6 के आगे हम क्या लिखेंगे 100 उसके बाद क्या है 3 0 को क्या बोलते हैं यानि कि 30 3 0 को 30 कहते हैं तो पूरा अंक क्या लिखा हो आया पर 25,630 इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं वापस 6 अंकों की संख्या है हमें यहाँ पर लिखनी है जैसे कि मैंने लिखा मैंने कितने अंक लिखे हैं यहाँ पर 1,2,3,4,5,6 यानि कि हमने पहले कितने पढ़े थे 5 उसके बाद कितना पढ़ रहे हैं 6 अब मैंने क्या बताया था आपको कि जब भी हम 1,2,3 सेकड़ा यानि सेकड़ा है उसके आगे हमें क्या लगाना है कोमा लगाना है फिर उसके बाद क्या करणा है 1000 क्या आगे कोमा लगेगा यानि कि 6 क्या आगे कोमा लगेगा अब देखिए आप यहाँ पर जो पहला आंग यहाँ दिया गया है वो क्या लिखा हुआ है पांच पांच क्या है हमारे पास लाग क्या है पांच लाग तो पहला आंग क्या हो गया पांच लाग उसके बाद छे और साथ को हम क्या बोलते हैं छे और साथ को क्या बोलते हैं, सड़ सट, क्या बोलते हैं, सड़ सट, सड़ सट क्या है हमारा, हजार, क्या है, हजार, तो हम क्या लिखेंगे, हजार, उसके बाद क्या है, दो, और दो क्या आगे हम क्या लिखेंगे, सो, यानि तीन अंग दे रखाना, तो दो और सो, फिर क्य लिखेंगे 2 और 100 200 अब 3 और 5 को हम क्या बोलते 35 तो हम क्या लिखेंगे आगे 35 यानि कि हम इसको पूरा क्या कड़ेंगे 5,676,235 उसके बाद हमें क्या करना है अब हमारे पास है अब तक हमने कितने 6 अंकों को ज्यान करा उसके बाद आप हमारे पास कितना है साथ अंक तो हम क्या करेंगे साथ अंक के बारे में पड़ेंगे अभी तक हमने क्या लिखा था 5 अंक अब हम कितने लिखेंगे साथ अंक, यानि कि हमें यहाँ पर अब साथ अंक चाहिए गिनते हम कितने हम यांक, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ अंक हो गए, अब मैंने क्या बताया था आपको जब भी हमें सेकडा मिले, यानि कि काई धाई सेकडा सेकडे के पहले क्या लगा न हमें, कोमा, फिर उसके बाद क्या हजार हजार के पहले, कोमा, ठीक है, हमने किसा क्या हो, सेकडे के पहले कोमा लगाया, फिर हजार के पहले, कोमा लगाया, यानि कि अब हमारे पास जो आगे दो संख्याएं दे रखे वो क्या दे रखे दोर पांच को हम क्या बोलते 25 क्या बोलते 25 यानि कि दोर पांच 25 फिर अगला क्या है हमारे पास 25 क्या हुआ हमारे पास 25 क्या हुआ लाग क्या हुआ लाग तो हम क्या लिखेंगे 25 के आगे लाग क्या लिखेंगे लाग फिर उसके बाद हमारे पास क्या है यहाँ पर अगर कोई संख्या होती तो हम उसे क्या मानते हजार यानि कि यहाँ दे रखा यह भी हमारा क्या है हजार तो हम इसके आगे क्या लिखेंगे 25 लाग फिर आगे क्या दे रखा है ये छे हजार क्या दे रखा है हजार फिर अगला क्या है हमारे पास यहां पर बावन तो क्या लिखेंगे बावन यानि कि पूरा क्या हुआ पचीस लाख छे हजार बावन यह हमारे कितने यंख्यों का ग्यान करा हमने पहले इकाई धाई सेकड़ा हजार दस हजार लाख और दस लाख यानि कि इकाई से लेकर हमने कितने संख्याओं का ग्यान करा दस लाख तक का ग्यान करा मुझे ऐसा लगता है आप सबको समझ में आगया होगा मेरा पड़ाया हुआ इसके लिए आपको धन्यवाद आप सबी को अब ये घर पे काम करना है कोप्य बनानी है कोप्य बनाकर उनमें साब सुन्दर अच्छे अंकों में काम करना है अंकों को शब्दों में लिखो पहला है क्षונה «बनाइब को पुरहित अंकों लिए बनाइब के याजब को शय च्रॉब कहा है अंतरि झ्र नहरों नहरों में लिएर जह खना है क्षों को झाला है कर दो कर दो आपको साथ अंकों तका ग्यान करवाया है मैंने यानि कि मैंने लास्ट में कितने अंक दिये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यानि साथ अंकों तका आपका अंकों को शब्दों में लिखना है धन्यवाद